दोस्तों, आप सभी का सैटरडे में स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं लिलियम की, जो पॉट में लगा हुआ है, खिलना चालू हो गया है और ये कट फ्लावर में इस्तेमाल होता है। ये देखिए पॉट है और पॉट में लगा हुआ है लिलियम। लिलियम की कई वैरायटी आती हैं कलर्स के हिसाब से और खुशबू के हिसाब से। ये जो आप लिलियम देख रहे हैं वाइट, ये है asiatic lilium और इसको मिला करके अभी 45 दिन हुआ है। ये बेसिकली हॉलैंड का बल्ब है, ये इंडिया में नहीं होता है। और ये बल्ब जो है सीधे पॉट में लगाया जाता है और इसकी स्टिक निकल के फूल खिल जाता है। नॉर्मली होता क्या है कि जब कली आ जाती है, जैसे कि ये कली की स्थिति है, तो इसी स्थिति में आप यहाँ से काट करके अपने कमरे के अंदर में शोभा के लिए इसको आप रख सकते हैं। ये एशियाटिक वैरायटी होने की वजह से इसमें कलर्स अच्छे होते हैं, लेकिन इसमें खुशबू नहीं होती। जो दूसरी वैरायटी है मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगा, वो होती है ओरिएंटल वैरायटी। हमने इस ग्रो बैग में इसलिए लगाया है कि मैं इसमें मल्टीपल फार्मिंग करता हूँ। अब जैसे ही लिलियम हफ्ते दस दिन के बाद ख़त्म हो जाएगा तो इसमें आप देखें टमाटर का पौधा चल रहा है। तो चूँकि मेरे पास जगह ऊपर कम है और यही पॉट की पावर है कि आप इसमें मल्टीपल फार्मिंग कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, ये लिलियम अलग अलग साइजेस में अलग अलग पॉट में लगा हुआ है और अलग अलग वैरायटी लगी है। जैसे आप इसको देखें तो इसमें सब फ्लावर एक जैसा है, पौधे की साइज़ एक जैसी है, मिट्टी की प्रिपरेशन बिल्कुल एक है। मल्टीपल फार्मिंग में नीचे की तरफ पिटूनिया भी लगा हुआ है। इसमें स्टेकिंग नहीं करिए क्योंकि अभी इसका जो बल्ब है वो नीचे से स्प्राउट हो करके बल्ब की साइज़ बढ़ा रहा है और कलियां भी बढ़ रही हैं धीरे धीरे करके। ये अलग वैरायटी है, इसमें आप देखिए मैंने स्टेकिंग कर दिया हुआ है और ये धीरे धीरे करके अभी खिलेगा। अलग अलग साइजेस की अलग अलग वैरायटी हैं। ये है ओरिएंटल वैरायटी, आप जो ये देख रहे हैं ये है ओरिएंटल वैरायटी। ये ओरिएंटल में क्या होता है, खुशबू बहुत होती है और बाई कलर्स में है ये। तो आप अलग अलग साइजेस में देखें और ये देखें कि हमने छोटे पॉट में भी लगाया है, उसमें मैंने चार पिटूनिया लगाई है। जो बड़ा पॉट है उसमें मैंने छः पिटूनिया लगाई है। तो जैसे जैसे ये फूल खिलता जाएगा इसको हम हटाते जाएंगे। इसमें वही हमने उन्नीस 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 निशानी डाली थी और बाद में जब कली आ गई तो मैंने क्या किया है कि इसमें जीरो जीरो पचास का छिड़काव किया है। आइए हम आपको फूल की तरफ ले चलते हैं, जहां ऑलरेडी हमारा फूल एक वैरायटी का वाइट asiatic वैरायटी खिल रही है और बहुत ही बढ़िया खिली है। अंदर आप इसका शेड देखें, बहुत बढ़िया है और साइज़ बहुत अच्छा है। तो इसको आज हम काट के नीचे ले जाएंगे, सैटरडे है आज, और एक हफ्ता तक इसका जो कली है वो जो खिल बड अभी स्प्राउट होकर के खिल नहीं पाई है वो अभी खिलेगी और धीरे धीरे आप आपके कमरे का शोभायमान बढ़ाएगी। तो लिलियम ये हॉलैंड का पौधा है, एशियाटिक होता है, ओरिएंटल होता है। इसमें सात से आठ कलर आते हैं और इसमें खिलना गारंटेड है। तो कोई ऐसा घर नहीं होगा जो लोग फूल पौधे का शौक़ करते हैं और अपने यहाँ लिलियम ना लगाते हों।
ये लिलियम की बड़ी ख़ास बात यह है कि इसका खिलना गारंटेड है। पानी आप कम से कम दें। बाज़ार में बल्ब तीस रुपये से लेकर के सत्तर रुपये तक अलग अलग वैरायटी का अलग अलग साइजेस में, जैसे कि दस चौदह, बारह चौदह, चौदह सोलह, तो ये बताता है साइज़, जिसमें नंबर जितना ज़्यादा होगा उसमें फ्लावर का साइज़ उतना बड़ा होगा और पौधा जो है वो उतना स्ट्रांग होगा और स्टिक उतनी लंबी होगी। ये नीचे की तरफ जो मिट्टी आप देख रहे हैं इसमें vermi compost, DAP, single super phosphate और बोन मील मिला हुआ है। पानी बहुत कम दिया जाता है और निकलना गारंटेड है, इसलिए आप इसको जब कभी भी बाज़ार से ख़रीदें तो ये देखें कि पौधा मजबूत होना चाहिए। अगर स्प्राउट भी हो गया है, पन्नी में लगा है, तो आप पन्नी सहित उसको ख़रीद लाएँ, एक डंडी लगा के, जैसे आप देखें मैंने स्टेकिंग करी हुई है, क्योंकि वो क्या होता है कि जब फूल का साइज़ बड़ा हो जाता है तो वो झुक जाता है नीचे की तरफ। तो आप जब कली आए उसी समय काट करके आप अपने यहाँ ड्राइंग रूम में फ्लावर वास में पानी डाल के रखें, हर हफ्ते पानी बदलें, पंद्रह दिन तक ये फ्लावर ज़रूर चलेगा। और ये लिलियम का पौधा जो हॉलैंड से आता है, ये आपके घर की ब्यूटी बढ़ा सकता है, छत की ब्यूटी बढ़ा सकता है। ग्रो बैग में लगाएं तो अगल-बगल कुछ और पौधे लगा दें ताकि ये जैसे ही ख़त्म हो वो चल जाए। इसका जो नीचे का बल्ब है वो नहीं काम आता है, जैसे कि डहलिया वगैरह का बल्ब काम आ जाता है, तो ये हॉलैंड, हॉलैंड से आता है और बल्ब का इस्तेमाल नहीं हो पाता, हर साल ख़रीदना है। इसको आप ख़रीदें और अपने यहाँ ज़रूर लगाएं। दोस्तों ये तो हमने जो आपको अभी तक दिखाया है वो इस साल की जर्नी है और आप इसको ये ध्यान से देखें। पिछले साल भी इसी तरीके की जर्नी थी। हम आपको बल्ब भी दिखाएंगे, खिला हुआ फूल भी दिखाएंगे और रख रखाव जैसे पिछले साल था वही था। आपने मेरा चैनल देखा, कुछ दोस्तों ने इसके बारे में जानकारी भी हासिल करी है मुझसे, मैंने उनका जवाब भी दिया है। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। मैं आनंद जोशी लखनऊ से बात कर रहा हूँ, Terrace Gardening लखनऊ से।